Good morning students, I am Geeta Negi from Navjyoti Global School Mona. So student, आज हम पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ की मैथ्स, सॉरी क्लास फिफ्थ की english. ठीक है, तो फर्स्ट चैप्टर ही है आपका, लेकिन उसका क्या है आज हमारा टॉपिक जो है वंडरफुल वेस्ट। इससे पहले हमने पढ़ी थी आइसक्रीम मैन। ठीक है, तो आज हम इसी का सेकंड वाला भाग पढ़ेंगे, पार्ट टू। ठीक है, तो waste can be quite useful. जो वेस्ट कभी कभी हम कुछ थिंग को वेस्ट कर देते हैं ना, फेंक देते हैं ऐसे ही, तो क्या होती है वो भी कभी कभी हमारी क्या होती है, बहुत यूज़फुल होती हैं, जिसके बारे में हम सोचते भी नहीं हैं। ठीक है, तो find out for yourself from this story. आज हम इसी के चीज़, इसी चीज़ के बारे में देखेंगे कि स्टोरी में कि कैसे हम वेस्ट चीज़ों से को भी यूज़फुल बना सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं स्टोरी पढ़ते हैं। Once the Maharaja of Travancore ordered a grand dinner in his palace. एक दिन जो, एक दिन जो त्रावणकोर के राजा होते हैं, जो वहाँ के राजा होते हैं, वो क्या करते हैं कि आ, वो अपने महल में एक ग्रैंड डिनर ऑर्डर करते हैं। ठीक है, कि रात को बहुत अच्छा सा एक डिनर रखेंगे। In the afternoon before the dinner, dinner से पहले आफ्टरनून में the Maharaja entered the kitchen to survey the, the dishes that had been prepared for the feast. तो उससे पहले, डिनर से पहले आफ्टरनून में वो किचन में जाते हैं कि वहाँ सर्वे करने जाते हैं कि आखिर रात की जो उसमें डिनर में आप ये लोग क्या बना रहे हैं, उसका सर्वे करने के लिए वो वहाँ जाते हैं किचन में। What are you going to do with this those vegetable scraps. तो पूछते हैं कि ही आस्केड द कुक। तो कुक से पूछते हैं कि तुमने ये सारी चीज़ें वेजिटेबल स्क्रैप्स हैं जो उनको तुमने ऐसे फेंक क्यों दिया है, ऐसे ही पूछते हैं कि ये यहाँ क्यों रखी हैं। Pointed to the basket of scraps near the cook. तो वो उस बास्केट तरफ की पॉइंट करते हैं कि इनको आप लोगों ने ऐसे ही बास्केट में क्यों फेंक रखा है। तब द कुक रिप्लाई, तो कुक जवाब देता है they are waste we will throw them away. तो वो कहता है कि ये सब चीज़ें वेस्ट हैं इसलिए हमने इसको फेंक दिया है। तो you can not waste all these bits and pieces of vegetables, find a way to use them. तो वो कहते हैं कि कुछ भी चीज़ें जो होती है वो वेस्ट कभी नहीं होती हैं। ठीक है, ना ही ये बीट्स एंड वेजिटेबल के जो पीसेस हैं इनको तुम लोग क्या करो, फाइंड करो एंड यूज़ करो। The Maharaja commented sternly and walked away. तो स्ट्रिक्ट होके उनको बोलते हैं कि ये जो तुमने फेंक रखा है इसमें से तुम लोग कुछ भी वेस्ट नहीं होता है, बीट्स एंड वेजिटेबल के जो पीसेस हैं उनको फाइंड करो एंड उसको दोबारा से यूज़ करो। The cook was in a fix and kept it staring at the vegetable scrap for some time suddenly. तो कुक थोड़ा वो हो जाता है कि आखिर मैं इसको, कुक थोड़ा परेशान हो जाता है कि आखिर मैं इसको यूज कैसे करूं। तभी सडनली उसके दिमाग में एक आइडिया आ जाता है।
तो तभी उसके दिमाग में क्या आता है, एक आइडिया आता है कि flashed across his mind, उसके माइंड में एक आइडिया आता है। He tooks all the vegetables bits, वो सारे उनको उठाता है, wash it then them and clean it them well. तो वो क्या करता है, उन सारी उसमें से बास्केट में से सारे जो वेजिटेबल वेजिटेबल के बीट्स वगैरह होते हैं उनको उठाता है, साफ करके धो लेता है, ठीक है, उनको क्लीन कर लेता है। Then he cut them into long strip, तो उनको क्या करता है वो उसके बाद साफ कर करके उनको काटने लग जाता है। तो उसने इन जो उसके बाद स्ट्रिप्स थी उनको लॉन्ग स्ट्रिप्स में उसने लंबी लंबी स्ट्रिप्स में काट दिया। He put them in a huge pot and placed it on the fire of cook. तो उसने एक साइड जो रखा था उनको सारे एक पॉट में रखा और उसको आग के ऊपर चढ़ा दिया पॉट में और पकने के लिए। Next he ground some fresh coconut, green chillies and garlic together. अब उसने क्या किया, उसमें कुछ चीज़ें और ऐड कर दी, जैसे fresh coconut, green chilli and garlic together. जैसे कोकोनट, कोकोनट तो आपको पता है नारियल, ग्रीन चिली हरी मिर्च और गार्लिक यानी कि लहसुन। He added this paste and some salt to the cooking vegetables. तो इसमें उसने कुछ क्या किया, कुछ और चीज़ अच्छा करने के लिए उसने इसमें इस पेस्ट में सॉल्ट, थोड़ा नमक भी उसमें ऐड कर दिया। A tempting smell started coming from the pot, बहुत अच्छी सी उसमें से खुशबू आने लगी थी। Now he whipped whipped some curd and added it to the curry. तो उसने क्या किया, उसमें थोड़ा कर्ड, कर्ड और कैरी भी ऐड कर दी। He also poured a few spoonfuls of coconut oil and decorated the dish with curry leaves. तो उसने क्या किया, जैसे आप देख रहे होंगे पिक्चर में भी, तो उसने उसको और अच्छा बनाने के लिए क्या किया, उसको अच्छे से डेकोरेट किया कोकोनट ऑयल से और उसमें थोड़ा करली करी लीव्स भी ऐड कर दी। Lo and behold the new dish was ready. तो वो बहुत खुश हो गया, उससे ज़ोर से बोला कि ये तो बहुत ही अच्छी न्यू मेरी नई डिश बन गई। The cook served this new dish to the guest that evening. तो इवनिंग में जो गेस्ट आए थे उसने सारे गेस्ट को वो डिश सर्व कर दी। Everyone was eager to know the name of the new dish. The cook thought and thought. अब देखो जो वहाँ लोग आए थे वो खाना भी, एक तो खाना भी खा रहे हैं, ये भी पूछ रहे हैं कि इस डिश का, न्यू डिश का नाम क्या है। तो वो कुक सोचता है कि आखिर मैं इस डिश को, वो भी सोचता है कि इस डिश का नाम क्या रखूँ। The name, then a name come to his mind, he named it avial. तो उसके दिमाग में एक नेम आता है, उसके माइंड में एक नेम आता है कि इसका, उसने उसका नाम क्या रख दिया, अवियल। ठीक है, avial become famous all over Kerala and is now one of the dishes in और traditional Kerala feast and हैं, ठीक है? तो केरला में जो आज जो केरला में ये डिश क्या है, बहुत फ़ेमस है। जो अवियल है, अवियल जो उसने डिश वेस्ट चीज़ों से बनाई थी, आज वहाँ क्या होता है, त्यौहार वगैरह में ये सारे लोग इस डिश को बनाते हैं। And imagine it all come from a basket of waste. अब आप इमेजिन करिए कि जो हम लोग वेस्ट करते हैं, बहुत सारी चीज़ें वेस्ट करके हम बास्केट में डाल देते हैं ना, तो उन सब चीज़ों से कुछ नया भी बन सकता है ना। तो इसी तरीके से और और आप लोग सोचिए कि क्या वेस्ट चीज़ों से हम लोग क्या नई चीज़ें बना सकते हैं, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया हो कि कुछ भी चीज़ जो हम वेस्ट करते हैं उससे हम कुछ न्यू चीज़, न्यू थिंग, न्यू चीज़ें बना सकते हैं, ठीक है। Thank you.